चौथा जब नवरात्र हो कुष्मांडा को ध्याते, जिसने रचा ब्रह्मांड यह पूजन है। आद्य शक्ति कहते जिन्हें अष्टभुजी है रूप, इस शक्ति के तेज से कहीं छांव कहीं धूप। कुम्हड़े की बलि करती है तांत्रिक से स्वीकार, पेठे से भी रीझती सात्विक करे विचार। क्रोधित जब हो जाए यह उल्टा करे व्यवहार, उसको रखती दूर माँ पीड़ा देती अपार। सूर्य चंद्र की रोशनी यह जग में फैलाए, शरणगत की मैं आया तू ही राह दिखाए। नवरात्रों की माँ कृपा कर दो माँ, नवरात्रों की माँ कृपा कर दो माँ। जय माँ कूष्मांडा मैया, जय माँ कूष्मांडा मैया। माँ कुष्मांडा की कथा। नवरात्रि के चतुर्थ दिन माँ कुष्मांडा जी की पूजा की जाती है। यह शक्ति का चौथा स्वरूप है, जिन्हें सूर्य के समान तेजस्वी माना गया है। माँ के स्वरूप की व्याख्या कुछ इस प्रकार है। देवी कुष्मांडा व उनकी आठ भुजाएं हमें कर्मयोगी जीवन अपनाकर तेज अर्जित करने की प्रेरणा देती हैं। उनकी मधुर मुस्कान हमारी जीवनी शक्ति का संवर्धन करते हुए हमें हंसते हुए कठिन से कठिन मार्ग पर चलकर सफलता पाने को प्रेरित करती हैं। भगवती दुर्गा के चौथे स्वरूप का नाम कुष्मांडा है। अपनी मंद हंसी द्वारा अंड अर्थात ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इन्हें कुष्मांडा देवी के नाम से अभिहित किया गया है। जब सृष्टि का अस्तित्व नहीं था, चारों ओर अंधकार ही अंधकार पर्याप्त था, तब इन्हीं देवी ने अपने ईषत् हास्य से ब्रह्मांड की रचना की थी। अतः यही सृष्टि की आदि स्वरूपा आदि शक्ति है। इनकी आठ भुजाएं हैं। इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष बाण, कमल पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा हैं। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। इनका निवास सूर्यमंडल के भीतर के लोक में है। वहाँ निवास कर सकने की क्षमता और शक्ति केवल इन्हीं में है। इनके शरीर की कांति और प्रभा भी सूर्य के समान ही दैदीप्यमान है। माँ कुष्मांडा की उपासना से भक्तों के समस्त रोग शोक मिट जाते हैं।
इनकी भक्ति से आयु, यश, बल और आरोग्य की वृद्धि होती है। माँ कुष्मांडा अत्यल्प सेवा और भक्ति से ही प्रसन्न होने वाली हैं। इनका वाहन सिंह है। नवरात्र पूजन के चौथे दिन कुष्मांडा देवी के स्वरूप की ही उपासना की जाती है। अगर आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार है तो इस दिन माँ से खास निवेदन कर उनके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करनी चाहिए। इस दिन इन्हें पेठे का भोग लगाया जाता है। वही मालपुए से माँ कुष्मांडा बेहद प्रसन्न होती हैं। आइए आगे जानते हैं माता की प्रार्थना, मंत्र, स्तुति, स्तोत्र, कवच और आरती। माँ कुष्मांडा की पूजा में इस तरह प्रार्थना करें। सुरा संपूर्ण कलशम रुधिराप्लुतमेव च दधाना हस्तपद्माभ्याम कूष्मांडा शुभदास्तु मे। माँ कुष्मांडा की स्तुति इस तरह करें। या देवी सर्वभूतेषु माँ कूष्माण्डरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जो व्यक्ति शत्रु द्वारा अत्यंत पीड़ा प्राप्त कर रहे हों, वे इस दुख से मुक्ति हेतु इस मंत्र का जप कर सकते हैं। बाधा दूर कर शत्रुओं को नेस्तनाबूद करने में सक्षम। यह मंत्र अपरिमित शक्ति रखता है। नित्य एक माला मात्र करने से जीवन की सैकड़ों समस्याएं दूर हो जा सकती हैं। एक मंत्र से ही कई काम किए जा सकते हैं। मंत्र इस प्रकार है। ॐ ऐं सैं नमः सर्वाप्रशमनं त्रैलोक्यस्याखिलेश्वरी, एवमेव त्वया कार्यस्मद वैरविनाशनं नमो सैं ऐं ॐ। अब माता कुष्मांडा की ध्यान मंत्र सुने। वंदे वांछित कामार्थे चंद्रार्धकृत शेखरम सिंहारूढ़ अष्टभुजा कुष्मांडा यशस्विनीम। भास्कर भानुनिभाम अनाहत स्थितां चतुर्थ दुर्गा त्रिनेत्रां कमंडलु चाप बाण पद्म सुधा कलश चक्र गदा जपवटी धराम। पटांबर परिधानां कमनीयां मृदुहास्या नानालंकार भूषितां मंजीर हार केयूर किंकिणी रत्नकुंडल मंडितां प्रफुल्लवन्दनां चारु चिबुकां कान्तकपोलां तुकं कुचां कोमलांगी स्मेरमुखी श्रीकंठी निम्ननाभि।
नितंबनीम। अब माता कुष्मांडा की स्तोत्र पाठ। दुर्गातिनाशिनी त्वं हि दरिद्रादिविनाशिनीं जयं दा धनदा कुष्मांडे प्रणमाम्यहम्। जगन्माता जगत्कर्त्री जगदाधार रूपिणी चराचेश्वरी कूष्मांडे प्रणमाम्यहम्। त्रैलोक्य सुंदरी त्वं हि दुख शोक निवारिणीं परमानंदमयी कूष्मांडे प्रणमाम्यहम्। अब माता कुष्मांड की कवच। हंसरय में शिर पात कुष्मांडे भवनाशिनीं हसलकरीं नेत्रे च हसरौश्च ललाटकम्। कौमारी पातु सर्वगात्रे वाराही उत्तरे तथा पूर्वे पातु वैष्णवी इंद्राणी दक्षिणे मम। दिग्विदिक्षु सर्वत्रैव कून बीजं सर्वदावतु। वीडियो के आखिरी सेगमेंट में माता कुष्मांडा की आरती सुने। कुष्मांड जय जग सुखदानी, मुझ पर दया करो महारानी। पिंगला ज्वालामुखी निराली, शाकंबरी माँ भोली भाली। लाखों नाम निराले तेरे, भक्त कई मतवाले तेरे। भीमा पर्वत पर है डेरा, स्वीकारो प्रणाम ये मेरा। सबकी सुनती हो जगदम्बे, सुख पहुंचाती हो माँ अम्बे। तेरे दर्शन का मैं प्यासा, पूर्ण कर दो मेरी आशा। माँ के मन में ममता भरी, क्यों ना सुनेगी अरज हमारी। तेरे दर पर किया है डेरा, दूर करो माँ संकट मेरा। मेरे कारज पूरे कर दो, मेरे तुम भंडारे भर दो। तेरा दास तुझे ही ध्याए, भक्त तेरे दर शीश झुकाए।